नमस्कार, इस एचआर कोर्स की अगली वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं समृद्धि ग्रोवर, प्रोफेसर बड़ा बिजनेस। आज का टॉपिक ना ऐसी चीज से जुड़ा है जो आपके एम्प्लॉइज के लिए ना अत्यंत आवश्यक है। ये है PAYROLL. और एक बिजनेस ओनर अपने PAYROLL का जो प्रोसेस है ना उसको कुशल और पारदर्शक कैसे बनाए ये जरूर सोचना चाहता है। तो आइए पहले देख लेते हैं PAYROLL का मतलब क्या है। PAYROLL का ना सरल मतलब तो ये है कि एम्प्लॉइज की सैलरी देनी है आपने, पर इसमें काफी काम करना पड़ता है। उन्होंने कितने घंटे काम किया, क्या एक्सपेंसेस किए, छुट्टियां कितनी ली, इन सब की कैलकुलेशन के बाद ही ना एम्प्लॉय के अकाउंट में पैसे आते हैं। तो अपने PAYROLL प्रोसेस को सफल बनाने के लिए आपको ये पॉइंट्स है ना, इनका ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि एम्प्लॉइज को PAYROLL प्रोसेस का ज्ञान होना चाहिए, उन्हें PAYROLL की पॉलिसी से अवगत कराना, उनका सैलरी स्ट्रक्चर ना अच्छे से डिफाइन कीजिए, PAYROLL के सारे फंक्शंस की जो इंफॉर्मेशन है जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के पास होती है उनसे इकट्ठा कीजिए, सैलरी टाइम पर देना, टैक्स वर्कशीट प्रिपेयर करना और सारी जो टैक्स फॉर्मेलिटीज होती है ना उनको भी टाइम पे फाइल करना, उन्हें पूरा करना। टैक्स फॉर्मेलिटीज मतलब जैसे प्रोविडेंट फंड हो गया, आपका लेबर वेलफेयर फंड हो गया, ईसीआई हो गया, टीडीएस हो गया। तो ये सब प्रोसेसेस करने में आपको थोड़ी मुश्किलें आती होंगी, जैसे आ, दूसरी टीम से कोऑर्डिनेट करना, जैसे एचआर हो गया, फाइनेंस हो गया। अगर आप एक छोटे व्यापारी हैं और सब कुछ खुद ही कर रहे हैं तो एक एम्प्लॉय या सीए की मदद से आपका काफ़ी समय इसमें लग सकता है। दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है कि आपको सारी कंप्लायंसेस के पालन करने होते हैं, तो इसका आपको बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि टाइम पे पीएफ जा रहा है, टाइम पे ईएसआई हो रहा है। एम्प्लॉयज़ को भी टाइम पे और सही अमाउंट की सैलरी मिलनी चाहिए। कभी कोई गलती हो जाए ना तो उन्हें कम सैलरी मिले तो काफ़ी निराश हो जाते हैं एम्प्लॉयज़। और चौथी चीज़, अगर आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं कर रहे और बही खाते जैसे रजिस्टर्स बनाए हुए ना, तो ये तो बहुत ही बड़ा चैलेंज है। कम से कम ये सारी डिटेल्स एक गूगल स्प्रेडशीट पर तो आपकी होनी ही चाहिए। तो आइए अब एक फ्रेमवर्क समझते हैं, एक सटीक और सुचारू प्रक्रिया वाला PAYROLL सिस्टम कैसे तैयार करें। ये प्रोसेस मैं आपके लिए सिंप्लीफाई कर देती हूँ तीन स्टेजेस में। तो पहली स्टेज है आपकी प्री PAYROLL फेज, मतलब PAYROLL देने से पहले। इसमें आपको क्या करना चाहिए, पहले एक स्टैंडर्ड PAYROLL पॉलिसी आपकी बन जानी चाहिए, क्योंकि फिर उससे ना पूरी क्लैरिटी हो जाती है एम्प्लॉइज को भी कि क्या-क्या बताना है। आपकी बिजनेस प्रोफाइल में आपके पास पैन नंबर, आपका टैन नंबर, ये सब रजिस्टर्ड होना चाहिए। अगर आपकी डिफरेंट वर्क लोकेशंस हैं तो हर ऑफिस में ना आपकी समान पॉलिसीज होंगी, सिवाय अगर उस रीजन में कोई और रूल्स और रेगुलेशंस हो तो आप वो लागू कर सकते हैं। लीव पॉलिसी, बहुत क्लियरली आपको इस पॉलिसी ये स्पष्ट करनी है कितनी सिक लीव्स हैं, कितनी कैजुअल लीव्स हैं, क्या प्रिविलेज लीव्स हैं। ये बहुत ज़रूरी है जब आप महीने के अंत में ना सैलरी का हिसाब लगा रहे हो। अटेंडेंस पॉलिसी, अटेंडेंस का हिसाब रखना भी बहुत ज़रूरी है, चाहे आप वो बायोमेट्रिक से करें या फिर कोई नोट करके कहीं अटेंडेंस मार्क हो रही हो, कितने वीक ऑफ लिए गए हैं, कितने घंटे काम किया है एम्प्लॉय ने, कब हाफ डे लिया है, ऑन ड्यूटी रिक्वेस्ट का क्या मतलब होता है, ये सब डेटा जो है ना ज़रूरी होता है सैलरी कैलकुलेशन में। स्टैट्यूटरी कंपोनेंट्स, PAYROLL के जो लॉज होते हैं उसमें भी आपको ये डिसाइड करना है कि आप अपने एम्प्लॉइज को क्या ऑफर देने वाले हैं, जैसे आप उन्हें प्रोविडेंट फंड देंगे या ईएसआई या फिर लेबर वेलफेयर फंड के बेनिफिट्स। आपकी PAYROLL की अकाउंटिंग उसी तरह चलेगी। फिर सैलरी कंपोनेंट्स क्या होने चाहिए? सैलरी का स्ट्रक्चर ऐसा हो जिससे एम्प्लॉय को ना संतुष्टि हो कि उसके हाथ में पैसा ठीक मिल रहा है, जिसे हम कैश इन हैंड भी कहते हैं। स्ट्रक्चर में जैसे एचआरए अलाउंस होती है, रीइंबर्समेंट्स होती हैं, कुछ और डिडक्शंस होती हैं। फिर आता है पे शेड्यूल। आप कौन सी डेट पर सैलरी देंगे ये सबको पता होना चाहिए। और एम्प्लॉयज़ भी ना अपने दूसरे वित्त जो अपने उनके फाइनेंसेस होते हैं वो भी इसी प्लानिंग के हिसाब से करते हैं कि सैलरी उन्हें किस दिन पर मिल रही है। फिर एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन आपके पास सारी होनी चाहिए, एम्प्लॉय का नाम, उसका पता, उसका phone number, date of joining, department, उनका ओहदा। अब आ जाते हैं दूसरे चरण पर, यह है PAYROLL कैलकुलेशन। इसके लिए ना आपको कुछ इनपुट्स चाहिए और कुछ स्टेप्स करने होंगे। अब इनपुट्स आपको मिलेंगे पहले फाइनेंस टीम से, उसमें आपको पता चलेगा किसके पास कुछ वेरिएबल पे है, कुछ स्पेशल कमीशन है, किसी को बोनस मिल रहा है, किसी को इंसेंटिव मिल रहे हैं। आ, फिर आ जाते हैं एचआर टीम से आपको जो इनपुट्स मिलेंगे, इनको आप, इनसे आपको लीव और अटेंडेंस डेटा का इनपुट मिल सकता है, किसने कितनी छुट्टियां ली, अटेंडेंस कैसे थी, उनकी सैलरी कितनी है, अगर कोई एग्जिट कर रहा है फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कितनी करनी है, नोटिस पीरियड उन्होंने पूरा दिया कि नहीं, ये सब डेटा आपको एचआर से मिल गया। अब आ जाते हैं एडमिन टीम पर। एडमिन टीम ने के पास आपको कुछ बिल्स का डेटा मिलता है कि अगर कोई ट्रांसपोर्टेशन बिल्स हुए, एम्प्लॉय ने सबमिट किए हैं, कोई खर्चे किए हैं वो सबमिट किए हैं। अगर आपकी फाइनेंस टीम को ये जाता है तो ये फाइनेंस से भी आप ले सकते हैं। और एम्प्लॉयज़ की तरफ से ना आपको क्या डेटा चाहिए? एम्प्लॉयज़ की तरफ से आपको सिर्फ दो चीज़ें चाहिए कि वो अपने क्लेम टाइम पर दे दें जो भी उन्होंने एक्सपेंसेस किए। दूसरी चीज़, साल में एक बारी उनको अपना प्रूफ ऑफ इन्वेस्टमेंट देना है, क्योंकि एक लेवल तक सैलरी के ना टैक्स माफ किया जाता है, तो उनको वो इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बताना पड़ेगा कि उन्हें कहाँ कहाँ टैक्स सेविंग इन्वेस्टमेंट्स करी हैं। अब जब आपके पास ये सारे इनपुट्स आ जाते हैं, फिर आप क्या करते हैं, इन इनपुट्स को वैलिडेट करते हैं। मतलब आप देखते हैं कि ये डेटा आपके पास आया है, वेरीफाई करते हैं ये सही है या नहीं, क्योंकि मिस्टेक की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए इसमें। दो चीजें ध्यान रखिएगा, सारा डेटा जो है एक्टिव एम्प्लॉइज का होना चाहिए, जो एम्प्लॉइज अभी काम कर रहे हैं, और दूसरा ये कंपनी पॉलिसी के अनुसार होना चाहिए। तो फिर जब आपने वैलिडेट कर दिया, तीसरी चीज अब आ जाते हैं हम PAYROLL कैलकुलेशन पे। अब आप सैलरी कैलकुलेट कर सकते हैं, ये आप मैन्युअली या PAYROLL सॉफ्टवेयर द्वारा कर सकते हैं। अगर आपके पास सिर्फ 20-30 एम्प्लॉय हैं तो PAYROLL डिपार्टमेंट ये मैन्युअली भी कर सकता है आपके सीए की मदद से, वरना सॉफ्टवेयर की मदद लें। PAYROLL के कुछ सॉफ्टवेयर के बारे में हम आपको आगे बताएँगे, इसलिए इस वीडियो को ना अंत तक देखना आपके लिए जरूरी है।
तो अब आ जाते हैं हम आखिरी चरण पर, और ये है पोस्ट PAYROLL. मतलब अब आपने कैलकुलेशन कर दी, अब आपको सैलरी की पेमेंट करनी है, सैलरी देनी है। तो इसमें आप करते हैं PAYROLL प्रोसेस ना इसीलिए बनता है कि आप एम्प्लॉयज़ को सही टाइम पर और सही तरीके से सैलरी दे सकें। जब आपकी PAYROLL की कैलकुलेशन हो जाए तो आप उस अमाउंट की बैंक एडवाइस को अपने बैंक को भेजते हैं और सैलरी फिर आपके एम्प्लॉयज़ के अकाउंट्स में क्रेडिट हो जाती है। अगर आपके पास PAYROLL सॉफ्टवेयर है और आप उसे यूज़ करते हैं तो उनमें भी ना एक इनबिल्ट फीचर होता है डायरेक्ट डिपॉजिट का, और वो सैलरी फिर डायरेक्टली क्रेडिट हो जाती है आपके एम्प्लॉयज़ के अकाउंट में। फिर आता है जनरेटिंग पे स्लिप्स। इसके साथ साथ आपको पे स्लिप्स भी बनानी होती हैं और महीने के अंत में जब सैलरी क्रेडिट हो जाए उसके बाद एम्प्लॉयज़ को ये पे स्लिप देनी होती है। ये मानो एक रिसीट जैसा है कि आप कि एक, एक चीज़ पता चल गई है कि इस महीने एम्प्लॉय को इतनी सैलरी मिल चुकी है। फिर आता है PAYROLL अकाउंटिंग। ये अकाउंटिंग है ना, ये आपकी कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट्स की है। इसमें हर महीने जितनी भी सैलरी आपने दी है उसकी एंट्री हो जानी चाहिए, क्योंकि ये अधिकतर सबसे बड़ा एक्सपेंस होता है कंपनी के लिए। तो अपनी बुक ऑफ अकाउंट्स में इसे डालना तो बिल्कुल ना भूलिए। और आखिरी चीज़, अपने गवर्नमेंट को ना जो आपने पीएफ के चालान सबमिट करने होते हैं उसे भी ड्यू डेट से पहले ही कर दें, क्योंकि देरी होने पर ना आपको जुर्माना भरना पड़ सकता है। तो अगर आपको कोई ऐसी पेनल्टी आई है, इसका मतलब है आपने टाइम पे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को अपना शेयर जो जैसे पीएफ या ईएसआई का होता है वो जमा नहीं किया है। तो ये तो हो गए हमारी तीन स्टेजेस जो हमने करी, प्री PAYROLL, ड्यूरिंग PAYROLL और पोस्ट PAYROLL. अब आ जाते हैं कि PAYROLL मेथड कैसे चूज करें। यहाँ हम बात करेंगे कि ये सब जो इंफॉर्मेशन है ना उसे स्टोर और प्रोसेस कैसे किया जाता है। छोटे स्तर की कंपनियाँ आसान तरीका इस्तेमाल कर सकती हैं, जैसे एक्सेल हो गया, स्प्रेडशीट हो गई, इनमें सारी डिटेल्स डाल सकते हैं और फिर सैलरी की कैलकुलेशन भी हो जाती है। पर जैसे जैसे आपकी कंपनी बढ़ती है और एम्प्लॉयज़ भी बढ़ते जाते हैं, इस प्रोसेस में गलतियाँ हो सकती हैं और उसके कारण अनावश्यक देरी और असुविधा होती है। तो फिर आपको चाहिए एक PAYROLL मैनेजमेंट सिस्टम। ये एक सॉफ्टवेयर है जो ये पूरा प्रोसेस ना ऑटोमेट कर देता है, जिसमें सारी अटेंडेंस, छुट्टियाँ, टैक्स की कैलकुलेशन सब कुछ ट्रैक होता है। तो कुछ PAYROLL सॉफ्टवेयर जो मार्केट में मीडियम या बड़े साइज की कंपनीज के लिए हैं, उनके कुछ नाम मैं आपको बता देती हूँ। ये है जैसे मार्क PAYROLL हो गया, केका हो गया, HRM थ्रेड हो गया, कंप्यूटैक्स हो गया, बी हाइव हो गया, पॉकेट HRMS है, क्वांडल स्मार्ट एचआर है। ये सारे प्रोसेसेस आपकी कंपनी में आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार। अब आ जाते हैं कि PAYROLL सॉफ्टवेयर आप सोच रहे होंगे कि हम करें या ना करें, इसके फायदे कितने हैं। इसके बहुत फायदे हैं और आइए मैं ये आपको बता देती हूँ। पहला फायदा है इंक्रीज्ड एफिशिएंसी। ये आपके PAYROLL की जो प्रक्रिया को है ना कारगर बनाता है। आपका PAYROLL स्टाफ घंटों लगा रहता है सारे इनपुट्स को इकट्ठा करने में और फिर उनको कैलकुलेट करने में। PAYROLL सॉफ्टवेयर से ये सब ऑटोमेटिकली हो जाता है।
हर डिपार्टमेंट के पास अपनी इंफॉर्मेशन होती है, वो बस फीड करते हैं एम्प्लॉय के बारे में और सारी इंफॉर्मेशन इस सॉफ्टवेयर में आपको मिलती है। तो अब आपको कोई शीट्स नहीं बना के रखनी, सारा डेटा इस सॉफ्टवेयर में संगठित होकर आपको मिलता है और एक साफ सुथरे इंटरफेस के साथ। दूसरा फायदा है एम्प्लॉय कैलेंडर। एम्प्लॉय कैलेंडर मतलब कि एम्प्लॉय ने कितनी छुट्टियां ली, कब एब्सेंट हुआ, कब ओवर टाइम किया, सब डेटा उस सॉफ्टवेयर के अंदर ही आपको मिल जाता है। तीसरा फायदा कॉस्ट इफेक्टिव है, ये आपके पैसे बचाता है क्योंकि वरना आपको बहुत सारी रिसोर्सेज चाहिए होंगी ये सब डेटा इकट्ठा करने के लिए, उन्हें कैलकुलेट करने के लिए, उन्हें कंप्यूट करने के लिए और फाइनली सैलरी देने के लिए। चौथा फायदा है टैक्स अपडेट्स और डिडक्शंस। ये आपको हेल्प करता है टैक्स मैनेजमेंट में और आपके कंप्लायंसेस भी देखता है, जैसे पीएफ, ईएसआई जिनके बारे में मैंने आपको बताया। पांचवा फायदा जनरेट पे स्लिप्स, ये ऑटोमेटिकली पे स्लिप्स भी जनरेट कर देता है, आपको बैठ के एक्सेल पे या कहीं पे स्लिप्स नहीं बनानी पड़ती। अगला फायदा है सिक्योरिटी। ये जो PAYROLL सॉफ्टवेयर होते हैं ना, ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन की जो डिटेल्स होती है, क्योंकि ये डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको सिक्योर रखते हैं, थर्ड पार्टी की ज़रूरत ही नहीं है इन डिटेल्स को देखने के लिए। और आखिरी फायदा है एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस। एम्प्लॉयज़ खुद ही अपनी लीव, सैलरी, अटेंडेंस सब कुछ देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। अगर कुछ प्रॉब्लम है तो सही टाइम पे उसे डिपार्टमेंट को बता भी सकते हैं, इतला कर सकते हैं। तो इससे जो इंटरफेस है ना, बहुत ही स्मूथ हो जाता है। तो ये सब पूरा जो मैंने आपको PAYROLL का प्रोसेस बताया, ये सब तब है जब आप अपनी कंपनी में इन हाउस कर रहे हो। एक और तरीका है PAYROLL मैनेज करने का, वो है आउटसोर्सिंग। आप एक एक्सटर्नल पार्टी को ये प्रोसेस मैनेज करने को दे सकते हैं, जो आपसे या तो पर एम्प्लॉय चार्ज करेगी या मंथली या फिर एक लमसम चार्ज भी हो सकता है। टाइम की बचत तो होती है क्योंकि अभी एक थर्ड पार्टी काम कर रही है और वो इस फंक्शन में ना माहिर होते हैं। अगर आपको आउटसोर्स का ऑप्शन लेना है तो आपको अपनी कॉस्टिंग देखनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके कम एम्प्लॉयज हैं तो शायद ये सिस्टम आपको वारा खा सकता है। एक और पहलू है PAYROLL का और वो है आपके कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर या कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज। तो इनके केस में ना रूल्स तो वैसे सेम ही होते हैं, पर क्योंकि ये आपके डायरेक्ट PAYROLL पे नहीं होते तो इसलिए इनकी सैलरी या वेतन देने के लिए ना आपको चार चीजों का ध्यान रखना होगा। पहला, आपको देखना है कि मिनिमम वेजेस, जो न्यूनतम मजदूरी होती है ना, उससे उनको ऊपर मिल रहा हो। दूसरी चीज, कॉन्ट्रैक्टर जब भी पीएफ भरे आपको भी उसका चालान टाइम पे सबमिट करे। तीसरा, वैसे ही ईएसआईसी जो होता है, जो 21,000 तक की जिनकी सैलरी होती है उनके लिए जमा होता है, वो भी जब कॉन्ट्रैक्टर करे उसका चालान भी आपको सबमिट करे। और चौथी चीज, कोई बाल मजदूर से काम नहीं करवाना है, ये एक दंडनीय अपराध है, तो इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और आखिरी में बाकी कैलकुलेशन और टाइम पर सैलरी तो आप दे ही देंगे, वो सब आप ध्यान में रखेंगे। तो देखिए, जब आप एक प्रोसेस बना देते हैं ना किसी का, तो कार्य में कुशलता होती है और तेजी से होने लगता है वो कार्य। अगर आप इनमें से कुछ चीजें अपने PAYROLL प्रोसेस में नहीं कर रहे तो अपनी टीम के साथ बैठकर इसे इंप्लीमेंट कीजिए।
आपकी काफ़ी सरदर्दी कम हो जाएगी। आपको पता है कि हम आपके फीडबैक का पूरा ध्यान रखते हैं, तो हमें कॉल करके अपनी इम्प्लीमेंटेशन के बारे में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।